आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे बहुत आसान टेस्टी आलू की सबजी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बचों की टिफिन में जरूर बनाएं बहुत ही क्विक और टेस्टी सबजी है लाइक सबस्क्राइब एंड शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप मेरी लेटिस्ट वीडियो देख सकें तो चलिए स्टार्ट करते हैं आलू की सबसी बनाने के लिए हमें चाहिए ये चीजें वाफ कीजी आलू जिसको हमने पतले पतले स्लाइजे में कट कर लिया है दो चोटी प्यास कटी हुई बन टी सबून नमक बन टी सबून क्रश किया हुआ अधरक लेसन साथ हरी मिर्च कटी हुई अब तेल को गरम होने देंगे चलिए अब प्यास को फ्राई करते हैं फ्लेम को हाई करके जैसे ही प्यास पिंक होने लगे तो फ्लेम लो कर दें धीरे धीरे गोल्डन फ्राई करें प्यास को प्यास गोल्डन हो गई है फ्लेम को आफ कर दें और इसको निकाल लें जिस तेल में प्यास को फ्राई किया था उसी तेल में सबजी बनाते हैं अलग से तेल नहीं लेंगे हमने तेल को हाई फ्लेम पर गरम कर लिया है अब फ्लेम को लो कर देंगे और पूरी सबजी को लो फ्लेम पर पकाएंगे उसी तेल में जीरा डालें, जीरा चटकने लगे तो क्रश किया हुआ अद्रक लेशन आयट करें अद्रक लेशन का कलर चेंज होने लगे तो कटी वी हरी मिर्च डालें अब कटी वी हरी मिर्च डालें और थोड़ा सा मिक्स करें मिक्स करने के बाद हल्दी डालें और थोड़ा सा चलाएं उसके बाद आलू की कटीवी स्लाइसेज अड़ करें अब अच्छी तरह से मिक्स करें अब नमक डालें और थोड़ी दे तक चलाएं नमक डालने के बाद आठ मिनट तक ढखकर पकाएं आठ मिनट हो गए हैं अब काली मिच पाउडर चिली फ्लेक्स और साथ में फ्राई कीवी प्यास डालें और बहुत अच्छी तरह से मिक्स करें अब इसको गानिश करने के लिए हरी धनिया डालें उसके बाद फ्लेम को आफ कर दें और फिर सर्व करें बहुत ही यमी डिलिशियस और टेस्टी आलू की सबजी तयार है गरम गरम पराठे पूरी या रोटी के साथ खाएं प्लीज मेरी रेसिपी को ट्राइ करें कमें सेक्षन में जरूर अपनी राय दें मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें आप लोगों के एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है निक्स रेसिपी में मिलते हैं बाई बाई